दोस्तों स्वागत आप सबका इंडिया आप सबका इंडिया इंडिया और अफगानिस्तान की बीच में आपको बता है अगर आज इंडिया हार गया तो हमारी सारी उम्मीदें खतम हो जाएंगी लेकिन आपको एक गुड न्यूस सुना देता हूं आज इंडिया जीतने वाला है क्यों जीतने वाला है आपको आगे वीडियो बता दूंगा तो यहां पर हम बात करेंगे इंडिया और अफगानिस्तान के मैच के बारे में कि जब दोनों ही टीमें इस मैच को खेलने के लिए मैदान मूत रहेंगी तो आज हमारी फैंटेसी की टीम में किस-किस प्लेयर क करें रहे हैं और रोजाना पूरी फैमली मिलके करोड़ो रुपे कमा रही है अब बहुत सारे लोग ऐसे होंगे कि क्या करोड़ो प्रूफ का है तो प्रूफ भी आपको दिखा देता हूं अगर आपको भी हमारी तरह विन करना है अगर आप भी हमारी तरह daily clean sweep करना चाहते ह मेरी सुन लीजिए एक बात मेरी मान लीजिए ये वीडियो लगबाग 18 मिनट का वीडियो है अगर आपने शुरू से लेकि आखिर तक ध्यान से पूरा वीडियो देख लिया तो मैं गरंटी देता हूँ आपको कोई हरा नहीं सकता क्योंकि एक एक प्लेयर के बारे मैं आपको आपको वीडियो अप्लोड करता हूँ हर मैच में तेरा लाख लोगों ने सब्सक्राइब करते हैं अब आगर आपको वीडियो करना है तो जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए एक दमस्री है आपको कोई पैसा नहीं लगना बस अपने क्लिक करना है तो उम्म आप ये वीडियो पूरा देखिए और वीडियो देखने के बाद डिस्क्रिप्चन में जाईएगा टेलिग्राम के लिंक पे क्लिक करियागा और पहुंच जाईएगा टेलिग्राम पर छेल लाख आफ हजार लोगों ने टेलिग्राम पहली जोइन कर रखका है अब के लिए होना जाएगी और जो मेरी फाइनल टीम है रोजाना तेरा लाख लोग को विन करवा रहा हूं वह फाइनल टीम आपको टेलिग्राम पर मिलती है और डेली हर मैच के लिए वहाँ पर फ्री गयोवेस मिलते हैं तो इतने सारे फाइद है लगबग छह लाख लोग रोज में अचे समझें एक एक भाई को लाइक करना है यार बहुत मुश्किल में इन्टीम तो कमसे कम अपना सपोर्ट तो दिखाई सकते हो आपका एक भी पैसा नहीं लगेगा अपका एक बी सेकंड खर्चा नहीं होगा जश्ट अपने लाइक करना है और अपना इंडिया दिख तो आपको डबल कैश मिलने वाला है डबल विनिंग प्राइज मिलने वाला है आप माई-11 सरकल पर खेलिए वहाँ पर जो अमाउंट आप विन कर रहे हो वो तो आपको मिलेगा साथ में अगर इंडिया विन कर गया तो आपको डबल करके मिलेगा वह माउंट तो आपको पता ह तो आज इंडिया का मैंच है इंडिया जीतने वाला तो आज तो sign up करना बनता है और sign up करने के फाइद है एक तो आपको 15 को free bonus मिल जाएगा और दूसरा आपको पहले डिपोजिट पर 20% extra cash मिलेगा और तीसरा आपको VBS लक्ष्मन को अगर आप यहां पर head to head बहरा देते हो तो से अबुधाबी में जहां पर कल दो मैंच खेले गए थे और भाई पिच के बारे में आपको पता चली गया होगा अबुधाबी की पिच कहती है आप आओ थोड़ी देर time spend करो पिच पे उसके बाद फिर run बनाते चले जाओ कल पाकिस्तान ने वही किया थोड़ी देर उनको तो मुश्किल हुई पहले तिन चार पांच अवर खेलने के लिए उन्होंने बिना खत रहके वहां पे खड़े रहे और उसके बाद फिर जो उन्होंने मारा आए नमीबिया वालों को बुरी तरीके से 190 का टार्गट बरा दिया और नमीबिया वालों ने भी वही किया इस स् चक्का यहां पे आउट वहां पे आउट ऐसा नहीं करना होगा ठीक है तो उम्मीद करता हो इंडिया इस चीज़ को समझेगी पाकी बात करा हम यहां पर ग्राउंट के बारे में जो ग्राउंट पर पिछले मैच खेले गए हैं इसमां हमने कल खेले के दोनों मैच एड नही किये हैं आप यहां पर देखिए पिछला मैच खेला गया था बड़ा इसकोर बना ता अफगानिस्तार की टीम ने और नवीविया की टीम सिर्फ अठाम में बना पाई लेकिन उसके लाव आप तीन मैच देखोगे तीनों मैच में 130 के नीचे स्कोर रहा है और कल का मैच बाकि अफगानिस्तान की टीम है अफगानिस्तान की टीम की बैटिंग लाने पुतनी अच्छे नहीं और उनके जो बैट्समेन वह बेसबर बैट्समेन है आप सेजाद को देख लो आप जज़ाई को देख लो उनको क्या पहली दूसीरी बान सी मारना होता है तो मुझे मेले की बात है 2012-2010 की बात है तो बहुत पराणी बात होगी है ठोड़ देते हैं ठीक है अब हम बात करते हैं यहां पर सीधा चलते हैं विलिंग प्रिडिक्शन अब यह तो मैं आपको बताई रहा हूं ना इंडिया मैच जीतेगी लगभग 80% चांस है कि इंडिया मैच जी बनाइंगे और इनको आट कान करेगा आपको मता रोष शर्मा कैसी हर में और रोष शर्मा चाउन सब्ण को आउट करेखल लेकिन अभी नहीं पहले आप दूसरा के सब्सक्रियागा जो आगे आहने वाला दोनों कोशन सुनने के बाद आपने एक ही कमेंट में यह हैस्टाइग यूज करते हो अपना आंसर देना अगर आपका सही आंसर हो गया तो आपको फ्री में दस हजार रुब मिलेंगों कुछ भी नहीं करना मैंस आपने आंसर करना है ठीक है तो बात कर लेते हैं आगे हम यहाँ पर प्लेंग आपका बैटिंग और ना पूरी तरीकी से आपने खराब कर लिए पिछले मेंच में राहूल और रोई शर्माई बेस्ट आप नेट से उसके बाद इबराट को लिए सुरकुमार यादा रिशब पंत है हार्दिक पांडिया अब हार्दिक पांडिया क्या करना क्या नहीं कर रहा है और वरुण चक्रवर्थी है यह इंडिया की प्लेंग लेवन होनी चाहिए अब इसमें वरुण चक्रवर्थी दोनों मैच में विकेट लेस रहे हैं तो वरुण चक्रवर्थी की जगापर यह अश्वीन को ट्राय कर सकते हैं बहुत कम चांसे लेकिन कर सकते हैं पंत को नहीं लोंगा क्योंकि मुझे इंडिया के टॉप के बैट्समेल लेने और कम से कम चार बॉलर लेने अगर इंडिया पहले बैटिंग करेगा तब भी मैं टॉफ थ्री के साथ जाओंगा और यहां से मैं जस्पृत दुम्रा मौहमाश्यामी रविंद जड़जा और ठा करें अब 7 वेयर का डॉट मैं आपका क्लेयर करूँगा टेली ग्राम पर तो इसलिए वह भाइग ना आने तक बहुत सारी चीज चीज होती जो पूरी होती हा टॉस के बाद टैलीग्राम पर ठीक है तो आप टेलीग्राम जो लिएगा इस वीडियो को देखने के पाट डिस श्रमायन का फॉर्म अच्छा नहीं है आप इन दौनों को ड्रॉप करते हुए लोकोष राउन को लेते हुए यहां से अपने टीम बना सकते हो बैटिंग में ठीक है और बॉलिंग में आप क्या कर सकते हो वरुण चक्रवर्थी आउट फॉर्म चल रहे तो वरुण चक्रवर ही है पिछले पांच इनिंग में उनका हाइइ स्कोर रहा है 29 का अब उधाभी में इसको देखते हुए आप सिर्फ ग्राइड की बात कर रहा हुए स्मॉल लिंग में मैं लेने वारा हुए इनको ड्रॉप कर सकते हो ठीक है अब उसके बात करा हैं यहां पर आपके लोकेश राहूल की अब में बन्दा छपर में तौर कर रहा था तुझे वर्लक अप में क्या पर देखो तो इस वक्त थो नहीं है आप देख सब्त लो बहुत जादा बड़ी यिंग एक बार भी इन्होंने खेले नहीं है रिसेट की चैनिंग मैंसे लेकिन इस ग्राउन पर देखो यहां पर विराट कोई अबुदावी में फिलॉप होते हैं लेकिन सुरुगमार यादव यहां पर रन बनाते हैं यह अच्छी वात हमाई लिए है उसके बात बात कर सकते हो इनका पहुमेंस ना तो बुरा है ना तो अच्छा है फिनिशर का काम करते हैं अच्छे से निवा रहे हैं पिछले दो मेंचे को छोड़ कर गर अब इसके बात करें हार देख पांडिया की इनके बारें वह बात नहीं करूंगा पता नहीं क्यों टीम इंडिया ने खिला रखका है शायद आधा जो टीम इंडिया वर्ल्ड कप आ र मैं आपको बोल रहा हूं और आप मैच के बाद मुझे बता दीजिएगा बोने शुर कुमार ये भी विकेट लेज चल रहे है आई पेल से लेकिर इस ग्राउंड पर इनको विकेट मिल जाते हैं आप मोहमेद शामी की बात करो ये भी आपके लोकेश राहूल की तरह है आई इछले मैच में भी दोगेट गरेते और दोनों को दोनों नहीं लिए थे और इस ग्राउंड पर विकेट करते हैं तो आपके लिए कैप्टर वाइस केप्टर की एक अच्छी चोईस हो सकते हैं उस बात बात करें यह पर वर्लिंचक्रवर्त यह भी भूल जाते हैं यह भी में गजब कर रहे थे और पिछले दोनों में जो विकेट लेस रहे हैं इशान किसन का काफी अच्छा होता इस ग्राउंड पर और इशान किसन गजब के फॉर्म में थे वर्ल्ल कप से पहले थोड़ा यहां से मेमोरी सब की एकदम लुल हो गई है श्रीदल ठाकुर की बात क अफगानिस्तान के प्लेयर्स के बारे में यह प्लेयर ऐसे हैं जो मेरे इसाब से इस ग्राउंड के लिए नहीं बने कोई एकादी बैट्समेन होका जो रून बना पायागा क्योंकि यह बिकिट अगर आपने कल देखा हो तो जो बैट्समेन यहां पर टाइम स्पेंड कर र है तो आज अगर सैम वैसा ही होता है तो फिर आपके रोहिश शर्मा के अलावा बाकि आपके लोकेश राउले आपके व्राट को लिए यह काफी अच्छे प्रमस कर सकते हैं इसमें सजाद यह ऐसे प्लेयर है इनको पहली बॉल से सिक्स चाहिए आपके जज़ाई यह भी ऐ क्या सकता हूँ काफी अच्छा कर रहें इस वक्त उसके बाद महम्मद नभी है और महम्मद नभी ठीक ठाक है काफी अच्छा कहले नहीं और पिछले मैंच में एक और प्लियर के खेले थे हामिद को पिछले मैंच पर हमने टीम में लिया था हमिद ने पिछले मैंच पर तीन विक्र ले थे शायद वो आज इस मैंच में ना खेल पाए प्योंकि अगर मुझीब फिट होते हैं तो मुझीब खेलेंगे हमिद को ड्रॉप किया जालेगा एक काम हो सकता है कि करीम जनत को ड्रॉप करते हुए हामिद को भी खिला ले अब जो भी कहलेगा टॉस के बाद जो पता चलेगा उसके हिसाब से हमने किसको टीम में रखना है किसको नहीं रखना है वह आपको मैं टेलीग्राम पर बता दूंगा तो इसलिए टेलीग्राम जोन करना आपको बहुत ज़रूर करते हैं अब यहां से राशिद खान और आपके मुहम्मद नभी यह होगी मेरे तीन प्लेयर इसमॉल लीग में अब चौथे प्लेयर के लिए क्या करोंगे भाई मुझीव है आई प्ल केलते हैं काफी है चैक्सपीरियेंस है और विकेट टेकर बॉल है तो इसका ही बनना च पहले बॉलिंग करा है और मैं अगर अफगानिस्तान पहले बॉलिंग कराईगी तो इन चार प्लेयर को लूँगा अफगानिस्तान तरफ से स्मॉल लेग में अब ग्रैंड लिग में आप क्या कर सकते हो यहां से इनको ड्रॉप करते हैं रिशक्पंद को ले लेना और फ्र जीतेगा इंडिया की सबसे बड़ी कमजोरी क्या है इंडिया के जो टॉप और है वो लेफ्ट आम पेसर को नहीं खेल पाता है पहले मैच में शाहिन आपनी दूसरी मैच में ट्रेंट वॉल्ट आज अच्छी ख़बर यह कि इस ट्रिम के पास एक भी लेफ्ट आम पेसर नही के वारे में जैसा ही काफी सेट्फ में और सजाद ऑस रहा है इन्हों है सेंचूरी में अपनी टी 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 गुर्वास यह ठेक कर रहे हैं तो नहीं है लेकिन को सजादफ है इस लेकिन ऑपी प्हुर। मैं गर्राप नभी कि महनिन कर रहे हैं विक कि बात क्या दूद्रव्हों गुलाब दिन यह बला एक मैच में पहले मैच अब टेखो थिरान हर मैच में निकालतोर फिरए लिया मुझी भी रहिमान तो मैचा चेले मचों वापसी में करें हो चल है कि दो मैं तो करीम जनात को र है युइंग जो इनका अपही टैलन्ट है उसको इन्हेंai करना चाहिए कर रहे हैं हर मैंच में उसमान गनी का पहुंस काफी अच्छा होता है इस ग्राउंड पर भी और रिसेंट का फॉर्म भी जिंबावी के अगेंस्ट इनका काफी अच्छा था तो इस चीज़ को देखते हुए मैं आपको कह सकता हूं कि उस्मान गनी आपके लिए डिफ्रेंश प्हेवीडियो को लाइक करें चनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट e iusk तो यथैसे लिए उसके बाद आपने दोने कोशन के आंसर करते हैं अगर आपका सही आंसर हुआ तो आपको फ्री में दश्जार मिलने वाले हैं अब गाइस बात कर लेता हम यहाँ पर फैनल टीम के बारे में जो इस वक्त मैंने माइरे सरकल की बनाई हुई है इसमा आप देखोगे जिसे मैं आपको बोला था विकेट की बनाए हुआ है लोकेश रावल मेरी आज पहली चौईस है क्यों है आपके विराट को ली उतनी अच्छी फॉर्म मेरी है आई पेल से यह आप देख लो और इस ग्रावड पर विराट को ली बिल्कुल भी अच्छा नहीं कर रहे है रोई शर्मा का फॉर्म अच्छा नहीं पर नहीं रिसेंट फॉर्म अच्छा है एक मात्र जो प्लेयर बचते हैं बैटिंग में अच्छे कर रहे हैं वह हैं आपके लोकेश रावल मेरे कैप्टन होंगे और चुकि मुझे थोड़ी सी उम्मीद है आज जस्प्रेट बुम्रा टॉप औरनर को कॉलाप्स कर सकते हैं जाकर्कर्स लो तो nggak वैरे विडियो को टेलेगराम पर मिलेगा है सब कुछ आपको टेलेगराम पर मिलेगा अगर भाई चांस लिंक से जोई ना हो ना आप टेलीग्राम पर सर्च कर ले ना क्या एड़ रैप FCG Official आपको Fantasy Cricket Guru चैनल मिल जाएगा और जिस भाई ने माईलब सरकल आपको sign up नहीं किया है डाउनलोड नहीं किया है आज अगर आपको डबल विनिंग अमाउंट चाहिए तो भाई डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में लिंक जाएगे माईलब सरकल आप sign up कर लो 15 सों को free bonus मिल रहा है